भागोगे ना भैया तो बहुत बुरा समय आज रिंकू शर्मा का घर अगला कौन रिंकू शर्मा बने मुझे नहीं पता। ये आप लोग जानते हो अगर आप लोग इस मोहल्ले के हो रिश्तेदारों तो इस घर में उनका वास नहीं होना चाहिए। मर तो चाहे जाओ पर इस घर में वास नहीं होना चाहिए।
जब तक वहाँ जब तक इसका मंदिर बना दिया जाए खाली करवा दिया जाए मकान पूरा।
बिल्कुल। बोलो।
अभी आपने जिनको सुना और देखा, यह गाजियाबाद में रहने वाली आस्था माँ हैं। यह उस पूरे एरिया में हिंदुत्व को लेके काफ़ी प्रचलित हैं। हिंदुत्व के लिए हर जगह हर समय लड़ने मरने की बात इनके दिल दिमाग में हावी रहती है। इनका एक ही काम है, किसी भी तरीके से अपने धर्म, अपने हिंदुत्व को बचाए रखना। इसी कड़ी में आज यह रिंकू शर्मा, जिनकी बुधवार को मंगोलपुरी इलाके में कुछ लोगों ने हत्या कर दी थी, आज यह उनके घर पे शोक मनाने और उनके परिवार को सांत्वना देने पहुंची। उसके बाद इनका दिल दिमाग इस तरीके से घूम गया, इस तरीके से परेशान हुआ, इस तरीके से रोया कि उन्होंने उन्होंने जिन्होंने उन पे अटैक किया था रिंकू शर्मा के ऊपर, उनके घर को तहस नहस कर दिया। यह तस्वीरें उसकी गवाह हैं। इन्होंने अपने साथ जो आए लोग थे, इनके कार्यकर्ता थे, इनके संगठन के लोग थे, उनके साथ मिलके इनके घर के ताले तोड़ दिए, इनके घर के अंदर घुस के उस पूरे मकान को तहस नहस कर दिया। उनका साफ-साफ कहना था कि किसी भी कीमत पे इनको यहाँ पे नहीं रहने देंगे, इनके मकान को तोड़ दो, किसी भी हालत में इस मकान को तहस नहस कर दो। जो हमारे बच्चे की जान लेगा, जो हमारे हिंदुत्व के प्रचारक और प्रसारक की जान लेगा, हम उसको किसी भी कीमत पे छोड़ने वाले नहीं हैं। इसी कड़ी में इन्होंने इस मकान को बुरी तरीके से तहस नहस कर दिया और इनके सभी कार्यकर्ताओं ने इनका इसमें बखूबी साथ दिया। आप खुद देखिए, इनके यह कार्यकर्ता और आस्था मां, पहले इन्होंने इस मकान के जो ताला लगा हुआ है दरवाजे पे उसको तोड़ा और उसके बाद ईंटों से और डंडों से इस पूरे मकान के अंदर जो भी सामान था, जो भी चीज थी, उसको तहस नहस कर दिया। यह देखिए किस तरीके से ताले को तोड़ा जा रहा है और यह ताला जैसे ही टूटता है, अपने पूरे दल बल के साथ आस्था मां इस घर के अंदर प्रवेश कर जाती हैं और उसके बाद अपना पूरा गुस्सा इस पूरे मकान के हर सामान, हर चीज पे निकाल देती हैं। उन्होंने घर का कोई हिस्सा, कोई सामान, कोई गेट, कोई खिड़की नहीं छोड़ी। उन्होंने सब चीज को ईंटों से तोड़ दिया। उनके पास जो भी मिला, डंडा हो, बल्ली हो या ऐसी जो भी चीज, जो भी सामान उनको मिला, उस सामान से उस चीज पे उन्होंने अटैक किया और उसको तहस नहस कर दिया। यह इनके कार्यकर्ताओं का और इनका गुस्सा है जो आपको तस्वीरों में साफ-साफ दिख रहा है। और इन्होंने वहां रिंकू शर्मा की हत्या करने वाले व्यक्ति के घर को बुरी तरीके से तहस नहस कर दिया। न्यूज़ भारत टीवी, दिल्ली।